हेलो गाइस, नमस्कार। एक बार फिर से आप लोग सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म EduFiber पे स्वागत है। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे जोहार साथी, आप लोग बहुत ही मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे और आपकी तैयारी झारखंड सीजीएल का बहुत ही बेहतरीन चल रहा होगा। आप लोग के लिए लेकर आ चुके हैं साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर 76, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं साइंस का टॉप 20 क्वेश्चन। तो जल्दी जल्दी से आप लोग पेन और पेपर लेकर हो जाइए तैयार और एक से लेकर 20 क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूं। आप लोग जल्दी जल्दी से दीजिएगा जवाब। और एक का क्या आंसर होगा, बी का क्या, दो का क्या आंसर होगा, तीन का क्या आंसर होगा, कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा और इन द लास्ट में आपको बताना है कि आपने टॉप 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का जवाब सही कर पाए हैं, ताकि आप में ये पता चल पाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। अगर आपका राइट आंसर 18 है, 19 है, 20 है, इसका मतलब है कि आप झारखंड सीजीएल को निकालने वाले हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी होने वाला नहीं है। तो लग जाओ मिशन मोड में, अब मात्र 20 दिन बचा है, आज से मात्र 20 दिन बचा है, मिशन मोड में लग जाइए हमारे साथ। अभी मैं 20 प्रैक्टिस सेट और करवाऊंगा और इसे ले जाऊंगा 100 के आसपास। तो नो लेट नो बैट, लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए आज का पहला क्वेश्चन क्या है, धातु का वह गुण कौन सा है जिसके कारण उसे तार के रूप में ढाला जा सकता है? तार के रूप में ढाला जा सकता है, वह कौन सा ऐसी क्वालिटी है जिसे जिसके कारण एक मेटल को तार के रूप में ढाला जा सकता है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं तन्यता, यानी कि राइट जो आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी है, जिसे हम लोग डक्टिलिटी के भी नाम से जानते हैं। यहाँ पर टेंसाइल लिख दिया है, डक्टिलिटी भी इसका इंग्लिश हो सकता है। देखिए अभी देखिए इससे रिलेटेड कितने बेहतरीन बेहतरीन आपको जानकारियां देने वाले हैं। देखिए धातु का वह गुण कौन सा है? वह गुण है तन्यता, जिसके कारण उसे उसे क्या तार के रूप में ढाला जा सकता है। तो अब आपको याद कर लेना है कि धातुओं में यानी कि मेटल में आपको डक्टिलिटी की एक क्वालिटी पाई जाती है, जिसके वजह से है ना किसी भी मेटल को वायर के रूप में क्या किया जा सकता है, ढाला जा सकता है। आइए देखते हैं मेरे दोस्तों कि मेटल में यानी कि धातु में कौन कौन सा गुण पाया जाता है। तो एक गुण पाया जाता है आघातवर्धिका, दूसरा है तन्यता का, तीसरा है चमक की, और चौथा है कि जितने भी धातुएं होता है वो उष्मा और विद्युत के क्या होते हैं, सुचालक होते हैं। ठीक है ना, याद रखिएगा। मरकरी, मरकरी जो है ना वो कौन सी कैसी धातु है, तो एक द्रव धातु है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछी जाती है और ये देखिए आपका राइट आंसर है डक्टिलिटी। तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह का बहुत ही बेहतरीन नोट्स चाहिए, साथ ही साथ आंसर लगा हुआ Pdf चाहिए, तो आप लोगों को हमारे Telegram Channel EduFiber online को क्या करना पड़ेगा, ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप लोग अपना टेलीग्राम खोलिए और सर्च मारिए EduFiber ऑनलाइन हब बेल, और वहां पर लिंक पे क्लिक करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ठीक है, और वहां पर आपको बेहतरीन नोट्स साथ में Pdf मिल जाएगा, आंसर लगा हुआ हर एक साइंस का प्रैक्टिस सेट का। क्वेश्चन नंबर लेंगे टू।
एल्केन का समान सूत्र है, एल्केन का समान सूत्र क्या होता है? तो एल्केन का समान सूत्र होता है C N H two N plus two, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एल्केन का समान सूत्र क्या होता है? C N H two N plus two. अब देखिए अगर एल्कीन का पूछता तो एल्कीन का जो समान सूत्र होता है वो C N H two N होता है, और अगर एल्कोहल का समान सूत्र पूछता तो C N H two N plus two O होता है, और एल्काइन का अगर समान सूत्र पूछा जाता तो C N H two N minus two होता है। तो हर एक चीज का आपको आंसर यहाँ पर नोट्स के माध्यम से मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। आपके पास समय है अभी भी 20 दिन, आराम से हमारे सारे Pdf को हमारे Telegram Channel से जाके क्या कीजिए, डाउनलोड कीजिए और रात में सोते समय एक बार सिलसिलेवार ढंग से जरूर पढ़ लीजिए। आपके एग्जाम में इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आने वाला नहीं है। क्वेश्चन नंबर है तीन कि शुक्रवाहिका समान मार्ग के निर्माण के लिए मूत्राशय से होकर आने वाली नलिका के साथ जुड़ी होती है, जिसे कहते हैं, जिसे क्या कहा जाता है? तो भाई शुक्रवाहिका जो होता है एक नॉर्मल मार्ग के निर्माण के लिए मूत्राशय से होकर आने वाली नलिका के साथ जुड़ी होती है। किस नलिका के साथ जुड़ी जुड़ी होती है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है मूत्र मार्ग, यानी कि राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यूरेथ्रा हो जाएगा। अब आइए यहां पर दिखाते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, शुक्रवाहिका समान मार्ग के निर्माण के लिए मूत्राशय से होकर आने वाली नलिका के साथ जुड़ी होती है, जिसे हम लोग मूत्र मार्ग कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में निम्नलिखित धातुओं में से किन धातुओं के यौगिक का उपयोग किया जाता है? तो इसका किया जाता है किसका? सिल्वर का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में एजी धातु के यौगिक का उपयोग किया जाता है, है ना। ये बहुत बढ़िया है, आपको हमेशा याद रखना है। अब देखिए क्वेश्चन कभी-कभी पूछा जाता है कि सिल्वर क्लोराइड को क्या कहा जाता है। याद रखिएगा सिल्वर क्लोराइड को हॉर्न सिल्वर के नाम से भी हम लोग जानते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ये आता है कि चांदी का निष्कर्षण किस किस यस्क से किया जाता है, तो यहाँ पर रखना अर्जेंटाइन से किया जाता है। किससे किया जाता है? अर्जेंटाइन से। क्वेश्चन नंबर पांच, किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की क्षमता या किसी वस्तु में निहित ऊर्जा डॉट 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 पर निर्भर करती है। किस पर निर्भर करती है? कार्य करने वाली वस्तु की स्थिति और अवस्था पर निर्भर करती है, किसी निश्चित दिशा में वस्तु की गति पर निर्भर करती है, वस्तु के परिणाम और दिशा पर निर्भर करती है, वस्तु के द्रव्यमान और आयतन पर निर्भर करती है। तो भाई निहित जो ऊर्जा होती है वो कार्य करने वाली वस्तु की स्थिति और अवस्था पर निर्भर करती है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ऑप्शन नंबर जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। देखिए यहाँ पर साफ साफ मैं आपके लिए नोट्स लेकर आया हूं कि किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की क्षमता या किसी वस्तु में निहित ऊर्जा कार्य करने वाली वस्तु की स्थिति है ना और अवस्था पर निर्भर करती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह, निम्नलिखित में से किसमें उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण का उपयोग किसमें करते हैं? सेविंग मिरर में, डेंटिस्ट का मिरर में, वाहन का हेडलाइट में? नहीं जी, सेविंग मिरर में हम लोग अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं। डेंटिस्ट लोग भी अवतल दर्पण का इस्तेमाल करता है। गाड़ी के हेडलाइट में भी अवतल दर्पण लगे होते हैं। यहाँ पर उत्तल दर्पण की बात कहा है तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। देखिए रियर व्यू मिरर में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। और देखिए क्या लिखा, उत्तल दर्पण द्वारा काफी बड़े क्षेत्र की वस्तुओं का प्रतिबिंब एक छोटे से क्षेत्र में बन जाता है। यानी उत्तल दर्पण एक ऐसा दर्पण है जिसमें बड़े से बड़े वस्तुओं का प्रतिबिंब जो है वो एकदम छोटे छोटे रूप में क्या हो जाती है, बन जाती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि गाड़ी के हेडलाइट एवं सर्च लाइट में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सात, NO2 का ध्रुव ह्यूमस के डॉट डॉट के रंग होते हैं। तो NO2 का जो ध्रुव या ह्यूमस जो होता है, ह्यूमस जो होता है वो आपको भूरा रंग का होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए NO2 का जो ध्रुव या फ्यूमस का रंग जो होता है वो भूरा होता है, ठीक है, क्या होता है? भूरा होता है। LPG रंगहीन और गंधहीन गैस है। ऑक्सीजन रंगहीन और एक गंधहीन गैस है। फास्फोरस को श्वेत फास्फोरस और लाल फास्फोरस में क्या किया गया है? बांटा गया है। श्वेत फास्फोरस को पीला फास्फोरस भी कहते हैं। कभी कभी ये क्वेश्चन आता है कि पीला फास्फोरस के नाम से किसे जाना जाता है, तो आप राइट आंसर दीजिएगा श्वेत फास्फोरस को जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर लेंगे आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में बोला कि इनमें से किसे, इनमें से कौन सा खनिज सबसे नरम है? नरम जो होती है ना वो सबसे नरम पूछा है, सबसे नरम खनिज कौन सी है? तो हीरा, संगमरमर, टूथपेस्ट और टैल्क है। तो सबसे नरम जो होती है वो आपकी टैल्क होती है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, अब देखिए नाइन से पहले किसी पदार्थ की जो कठोरता होती है वो मोह पैमाने पर क्या की जाती है, मापते हैं। और सबसे जो कम जो मोह पैमाना नंबर होता है वो टैक का होता है। यही कारण है कि टैक जो होती है वो सबसे नरम होती है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सबसे मुलायम, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि सोडियम जो होता है धातु वो बहुत ही मुलायम धातु होता है और सोडियम धातु को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। ये भी क्वेश्चन ना जाने कितनी बार पूछा हुआ है कि कौन सी धातु को आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, तो आपको याद रखना है कि सोडियम को काटा जा सकता है। सबसे जो कठोर पदार्थ होते हैं, सबसे कठोर जो है वो कौन सा है, हीरा है। ये आपको बहुत बढ़िया से याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सोडियम सल्फेट का सामान्य सूत्र होता है, सोडियम सल्फेट का सामान्य सूत्र होता है N A two S O four, पहला नंबर इसका राइट आंसर है। देखिए यहाँ पर मैं आपके लिए बेहतरीन नोट्स लेके आया हूँ। सोडियम सल्फेट का जो सामान्य सूत्र होता है N A two S O four होता है। अगर आपसे पूछा जाए सोडियम हाइड्रोक्साइड का सामान्य सूत्र तो आपको बताना है एन ए ओ एच। अगर आपसे पूछा जाए सोडियम कार्बोनेट का तो बताना N A two C O three dot ten two ten H two O. Sodium आपको बाई कार्बोनेट का पूछे तो बताना N A H C O three. अगर आपसे सोडियम क्लोरा, क्लोराइड का पूछेगा तो बताना एन ए सी एल। अगर आपसे सोडियम सल्फेट को हम लोग क्या कहते हैं, ग्लोबर साल्ट कहा जाता है, और इसका फॉर्मूला पूछे तो N A two S O four dot N H two O भी होता है। क्वेश्चन नंबर टेन, इनमें से कौन संयोजी ऊतक है? संयोजी ऊतक कौन है जी? तो हड्डी जो होता है, बोन जो होता है, एक क्या है आपको कनेक्टिव टिश्यू होता है, ठीक है। तो ये चीजें आपको क्या रखना है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग ग्यारह, मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन कितना होता है? तो मानव मस्तिष्क मस्तिष्क का अगर ग्राम में वजन देखा जाए तो होता है बारह से चौदह सौ ग्राम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए मानव जो है मस्तिष्क का वजन बारह सौ चौदह सौ ग्राम होता है, ठीक है ना। देखिए मानव मस्तिष्क का औसत भार चौदह सौ ग्राम होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला है कि vas deferens, vas deferens dot dot से आने वाली आने वाली एक ट्यूब के साथ जुड़कर एक एक सामान्य मार्ग बनाता है जिसे मूत्र मार्ग कहा जाता है। वास डिफरेंस किसके साथ जुड़ कर बनाती है? तो उससे वो मूत्राशय के साथ जुड़ जाती है, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे आपको तेरह, जब किसी पिंड को विषुवत रेखा से उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुवों पर ले जाया जाता है तो उसका भार, उसका भार क्या होता है जी? उसका भार बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कभी कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जी का मान विषुवत रेखा पर क्या होता है, तो अगर जी का मान हम लोग विषुवत रेखा पर देखें तो न्यूनतम होता है, लेकिन जी का मान अगर हम लोग ध्रुव पर देखें तो अधिकतम होता है। जी का मान पृथ्वी का घूर्णन गति के बढ़ने से क्या होता है, आपको घटता है, और जी का मान पृथ्वी का घूर्णन गति के घटने से क्या होता है, बढ़ता है। अगला है कि एक दर्पण के वक्रता की फोकल लंबाई और त्रिज्या के बीच का संबंध क्या होता है, तो हम लोग को पता है सॉरी एफ बराबर होता है आर बाई टू, आर बराबर क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा टू एफ, आर बराबर हो जाएगा टू एफ। अब देख लो तो आर बराबर टू एफ कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, विरामा अवस्था से आरंभ करने वाली एक कार दो मिनट के लिए एक मीटर पर एक मीटर पर सेकेंड के एक समान त्वरण से चलती है, तो कार द्वारा अर्जित गति क्या होगा? अब बताओ विरामावस्था से तो u का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और एक्सेलरेशन दे रखा है कितना आपको वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और टाइम कितना दे रखा है आपको दो मिनट। तो हम लोग जानते हैं कि v बराबर होता है u प्लस ए टी होता है। अब बताओ u का मान जीरो हो जाएगा, a का मान वन है और t का मान हो जाएगा 120 सेकेंड, ठीक है ना। तो v जो हो जाएगा, v जो हो जाएंगे प्यारे प्यारे मित्र, v का मान निकल कर आ जाएगा आपको 120 मीटर पर सेकेंड। 120 मीटर पर सेकेंड कहाँ पर लिखा हुआ है जी, ऑप्शन नंबर डी में। डॉट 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 एक उभयलिंगी फूल है। उभयलिंगी फूल कौन है? पपीता, तरबूज, नारियल, सरसों। तो ये है हमारा सरसों। बाई सेक्सुअल जो फ्लावर है वो आपको सरसों है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, उस वाहिनी का नाम बताइए जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु को शरीर में ले जाती है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं अधिवृषण कहते हैं, तखलीय वाहिनी कहते हैं, मूत्र वाहिनी कहते हैं या शुक्रवाहिका कहते हैं। उसे कहते हैं वास डिफरेंस, यानी कि शुक्रवाहिका कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर लेंगे अठारह, गुरुत्वाकर्षी स्थिति ऊर्जा का सूत्र क्या होता है? स्थिति ऊर्जा का पूछ होता है, स्थिति ऊर्जा बराबर होता है M G H, M G H होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर लेंगे उन्नीस, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में नहीं पाया जाता है। टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में फूल नहीं पाया जाता। राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number लेंगे हम लोग बीस, इनमें से कौन सा समीकरण स्थिति वेग के संबंध को दर्शाता है? स्थिति वेग को संबंध को दर्शाता है भी स्क्वायर बराबर होता है भी, स्थिति वेग को दर्शाने वाले जो होते हैं स्थिति यानी पोजीशन वेलोसिटी ग्राफ जो होता है वो बताता है V square minus U square equal to two A S के ग्राफ को दर्शाता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो मेरे प्यारे मित्र जल्दी से कमेंट करके बताइए कि 20 क्वेश्चन का ये प्रैक्टिस सेट जो था इसमें आपने कितने क्वेश्चन का आंसर सही कर पाए हैं। अगर आपका राइट आंसर अगर आपका राइट आंसर 18, 19, 20 है तो समझ जाओ आप साइंस में झारखंड सीजीएल के एग्जाम में आप आसानी से आप क्या कर पाओगे, 18, 19 क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। जितने लोग हमारे चैनल पे पहली बार जुड़े हैं क्लास को सबसे पहले शुरू से अंत तक देखना, और क्लास अगर अच्छी लगी है तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर करना मेरे दोस्तों, है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाने की कोशिश करना, ठीक है। Thank you, bye bye.